नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं आज अरविंद केजरीवाल से रिलेटेड तीन केसेस कोर्ट में थे। एक तो अरविंद केजरीवाल ने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एक एप्लीकेशन लगाई है और वो एप्लीकेशन इस बात की है कि उनकी जो इंतरिम बेल है वो एक्सटेंड कर दी जाए एक हफ्ता। उस पर हम लोग चर्चा करेंगे कि आखिर उस एप्लीकेशन में लिखा क्या है और जो अरविंद केजरीवाल की हरकतें हैं आज की, उससे ये बात सिद्ध होती है कि उनको जेल में रखना ज़्यादा सुरक्षित है, उनके भले की बात है। दूसरी विभव कुमार वाला मामला आया स्वाति मालीवाल का। विभव कुमार ने आज एक बेल, बेल एप्लीकेशन लगाई थी जिसमें स्वाति मालीवाल की तरफ से भी पक्ष रखा गया और विभव कुमार ने अपनी बात रखी। आखिर दोनों अपनी अपनी बात क्या कह रहे हैं सीएम हाउस के अंदर, सीएम हाउस के अंदर के दोनों अपना अपना स्टेटमेंट दे रहे हैं, वो उस पर चर्चा करेंगे। तीसरी बात वो है जिसमें आपको याद होगा कि ऑनरेबल हाई कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल हुई थी और उस पीआईएल में ये क्लेम किया गया था कि मीडिया को रोका जाए कि वो बार-बार सीएम अरविंद केजरीवाल के रेजिग्नेशन की बात कर रहे हैं, बार-बार केजरीवाल के इस्तीफे की बात कही जा रही है, तो उनको रोका जाए। इस पर ऑनरेबल हाई कोर्ट ने उस पीआईएल को डिसमिस ही नहीं किया था, एक लाख रुपए की पेनल्टी भी लगाई थी। आज उस केस में ऑनरेबल हाई कोर्ट के सामने फिर से एप्लीकेशन गई और ये कहा गया कि साहब हम वकील हैं, हम कहाँ से एक लाख रुपया देंगे। तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा चलो एक लाख रुपया तो तुम्हारा हम ड्रॉप आउट करते हैं, लेकिन Delhi लीगल सर्विस अथॉरिटी के पास जाइए और वो जो कम्युनिटी सर्विस कहें वो सर्विसेज कीजिए। यानी कि एक लाख रुपया तुम्हारा हम माफ़ कर दे रहे हैं, इस तरह की पिटीशन दोबारा नहीं आनी चाहिए, कोर्ट में बार बार परेशान कर रहे हो। और अरविंद केजरीवाल का जो फैसला, जो मामला है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, जो कि तय करेगा सुप्रीम कोर्ट तय करेगा। ये जो पीआईएल बार बार डाल रहे हो और कोई कह रहा है कि उनको पावर दी जाए, कोई कह रहा है कि उनको पावर ले ली जाए, कोई कह रहा है उनको सीएम बने हैं तो कोर्ट के वो, वो जेल के अंदर उनको आ, कामकाज करने की शक्ति दी जाए, अधिकारियों से मिलने की शक्ति दी जाए, और कोई कह रहा है कि साहब मीडिया को रोक दिया जाए और तमाम लोगों को स्टेटमेंट देने से रोक दिया जाए, अरविंद केजरीवाल के ऊपर अननेसेसरी दबाव बन रहा है और ये अननेसेसरी दबाव सेहत के लिए अच्छा नहीं है। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा, ऑनरेबल हाई कोर्ट ने इन सभी मामलों को डिसमिस किया था और ये एक लाख रुपए की पेनल्टी वाला मामला भी था क्योंकि बार बार आ रहे थे, तो तभी से जब से ये एक लाख रुपए पेनल्टी लगाई तब से फिर कोई हाई कोर्ट में नहीं गया, ये भी बात तय है। तो उसमें कम्युनिटी सर्विस के लिए कह दिया। स्वाति मालीवाल वाले केस पर आते हैं। स्वाति मालीवाल वाले केस में विभव कुमार ने आज बेल मांगी। बेल में उन्होंने दावा किया कि साहब ऐसा कुछ हुआ नहीं था, ये ट्रेसपासर थी। वही बात जो आतिशी चिल्ला रही हैं कि ये ट्रेसपासर थी, अंदर घुस कैसे गई। तो हाई कोर्ट ने, वो कोर्ट ने जो ट्रायल कोर्ट तीस हजारी कोर्ट में जहां पर लगा था, तीस हजारी कोर्ट ने पूछा कि कौन अंदर जा रहा था, किसने अंदर तक ले गया, अंदर वहां तक पहुंची कैसे।
मेन गेट पे रोक रोक देने के बजाय वो मेन गेट की सिक्योरिटी पार करके चली कैसे गई, कैसे वो ड्राइंग रूम तक पहुंच गई, क्या माजरा था? इस पर किसी के पास कोई जवाब था नहीं, क्योंकि स्वाति मालीवाल तो पहले भी कह चुकी हैं कि हमने कभी वहां जाने के लिए कभी अनुमति नहीं मांगी, कभी वो नहीं हुआ, सीधा गेट से घुसी चली गई। उनके ऑफिशियल्स ने अंदर ऑफिशियली बुलाकर बिठाया था और अरविंद केजरीवाल को खबर दी थी। अरविंद केजरीवाल को वहां वहां पर आना था। अरविंद केजरीवाल ने खबर दी भी थी कि हाँ वो मिलकर आए, मिलने आएंगे। विभव कुमार बीच में आ गए और वो भगाने लगे। विभव कुमार ने उस बात को लेकर कि तू मेरी बात कैसे नहीं मानेगी, बात सुनेगी क्यों नहीं, तो मेरे को मना करेगी, ये सब लेकर थप्पड़बाजी शुरू हो गई थी। और ये बताया नहीं कि बात मानी कौन सी नहीं जाएगी। इतने सारे इंटरव्यू आ रहे हैं स्वाति मालीवाल के जिसमें पूछा जा रहा है कि भाई ये तो बता दो कम से कम कौन सी बात नहीं मानेगी, तो उन्होंने कहा वो लिस्पेंडेंस है, वहां पर आकर वो कन्नी काट जाती हैं। हालांकि वो लगातार कह रही हैं कि मैं राज्यसभा से इस्तीफा नहीं दूंगी, मांगते तो मैं जान भी दे देती, लेकिन राज्यसभा से इस्तीफा नहीं देने वाली हैं वो, ऐसा वो कह रही हैं। लेकिन बात यही है कि राज्यसभा से इस्तीफा मांगा जा रहा था, वो एब्सेंट थी, लगातार गायब थी, यूएस में खूब राज्यसभा की एमपी हो गई हैं, वहां आराम कर रही थी। फिर उन्होंने अपना तर्क दिया मैं क्वारंटाइन हो गई थी, उन्होंने तर्क दिया मेरी बहन बीमार हो गई थी, उन्होंने तमाम तरह के तर्क दिए और उसके बाद बोली कि मैं पार्टी कार्यकर्ताओं के टच में थी और इसके अतिरिक्त वो Twitter पर भी जवाब दे रही थी, उनकी लीगल कारण था और वो एक जेन्युइन कारण था, ऐसा उन्होंने बताया। सवाल यहां पर जो पैदा हुआ वो ये हुआ कि स्वाति मालीवाल की तरफ से भी जो वकील खड़े हुए उन्होंने कहा कि साहब छाती पर मारा गया। उन्होंने कहा कि साहब इन्होंने तुरंत एफआईआर क्यों नहीं लिखवाई, ये अंदर ट्रेसपास। तो कोर्ट ने पूछा ट्रेसपास कैसे हो गया भाई, आपने जब अनुमति दी अंदर जाने की, आपका सिक्योरिटी है, सीएम हाउस के अंदर कैसे ट्रेसपास किया, जबरदस्ती तोड़कर घुस रही थी क्या, फांद कर घुस रही थी क्या, छत पर तोड़कर घुस रही थी? भाई ये सवाल पैदा होते हैं ना कि सीएम हाउस के गेट से लेकर और वो अंदर ड्राइंग रूम तक जो एक लंबा स्पान है वहां तक पहुंची कैसे? कोर्ट ने जब पूछा तो टाइम टाइम फिर कोई जवाब किसी के पास नहीं था। अब ये कहा गया कि साहब वीडियो देख लीजिए, कोई मारपीट नहीं हुई, और वो वीडियो में वो खुद ही कहनी गंजा को मैं ये कर दूंगी, वो कर दूंगी, ऐसा कर दूंगी, वैसा कर दूंगी। तो उस बात को लेकर स्वाति मालीवाल ने का जो पक्ष रखा वो ये पक्ष रखा कि कि हमारे साथ वहां मारपीट हुई, ये पूरी वीडियो नहीं है जो लीक की जा रही है, वो आधी अधूरी है। पुलिस ने भी उस मामले में यही कहा कि साहब वो वीडियो जो अंदर की होनी चाहिए ड्राइंग रूम की, वो वीडियो ही गायब है, वो इरेज कर दिया गया है, वो मामला वहां का बनता नहीं, वहां से कोई कोई फुटेज मिली नहीं। हाँ, ये हो सकता है कि ड्राइंग रूम में कैमरे, जैसे अरविंद केजरीवाल जी की तरफ से कहा जा रहा है कि ड्राइंग रूम में कैमरे ही नहीं लगे हैं। ड्राइंग रूम में कैमरे इसलिए ना लगाए हों क्योंकि पहले भी वो मुख्य सचिव को पिटाई वहीं ड्राइंग रूम में ही कर चुके थे और अक्सर लोगों को पीटा पाटा जाता हो। बाकी वो जो एक फिल्म आई थी इंडियन, सनी देओल की, पीट पाट के बाहर कंधे पे हाथ रख के बाहर किया जाता हो, लोगों को हिम्मत नहीं कर पाए, हिम्मत कर पाई तो स्वाति के स्वाति मालीवाल कर पाई, और स्वाति मालीवाल ने जब किया तो ये मामला निकला। मुख्य सचिव ने भी किया था, लेकिन उसके बाद ये संभव है कि वहां से सीसीटीवी हटा दिए गए हों। लेकिन ड्राइंग रूम एक महत्वपूर्ण कक्ष बनता है, वहां पर सीसीटीवी लगना मुझे लगता है अनिवार्य है। अंदर के कमरों में भले ना लगाओ, लेकिन वहां पर लगना चाहिए था। खैर, तो ये हुआ कि साहब वो तो इरेज हो गया। फिर बात ये कही गई कि इन्होंने तुरंत एफआईआर क्यों नहीं लिखवाई, ये सब फर्जी है। तो उन्होंने उसका उनके वकील ने जवाब दिया कि साहब एफआईआर तुरंत नहीं लिखवाएगी, वो इन्फ्लुएंशियल पर्सन है, वहां पर गई, जाने के बाद उनके पास तमाम तरह के फ़ोन आ गए, फ़ोन आने के समय उनको लगा कि नहीं मैं महिला, एक महिला तो हूँ ही, इस बात को छाती पर मारा गया है, उनके पेल्विक पार्ट पर मारा गया है, यानी कि उनके जो नीचे का हिस्सा, कमर के नीचे का हिस्सा है उस पर मारा गया है। जब वो आ, साइकिल में उस समय थी, ऐसा उन्होंने कहा है कि वो पीरियड्स में हैं और उसके लिए मारा गया। तो ऐसी परिस्थिति में कोई भी व्यक्ति इस इन बातों के लिए सोच विचार के लिए समय ले सकता है। दूसरा, वो इतनी घायल थी, इतना उनका शारीरिक उत्पीड़न हो चुका था कि कोई भी महिला रेस्ट करना पसंद करेगी और थोड़ा सा आराम मिलना चाहिए। और ये भारतीय महिला का मामला है, भारतीय महिला के मामले में तुरंत एफआईआर नहीं हुई तो कोई इसमें कोई अपराध नहीं हो गया। बाकी मामलों में है, लेकिन महिलाओं के मामले में कोई कोई टाइम का जो रैशनैलिटी है वो टाइम के रैशनैलिटी एग्जेम्प्टेड है। ये भी कहा गया कि कि साहब कुछ किया ही नहीं गया, तो वो खुद खड़ी हुई और उनकी तरफ से जो बयान दिया गया वो बयान या उनके वकील ने जो कहा वो बात बड़ी महत्वपूर्ण। उन्होंने कहा साहब विभव कुमार भी बाहर निकलेगा, ये फिर मारपीट करेगा, फिर वहां गलत करेगा, मुझे और मेरे परिवार के लिए बहुत डेंजर की बात आती है। इसको बेल देने का मतलब ये होता है कि मैं खतरे में आ जाऊंगी, मेरा परिवार खतरे में आ जाएगा, इसलिए इनको बेल ना दी जाए। इस इस पूरी बहस के बाद ऑनरेबल कोर्ट ने डिसमिस कर दी उनकी बेल एप्लीकेशन। कुल मिला कुल मिलाकर विभव कुमार अब जेल में ही रहेंगे, भले ही रिमांड पर ना रहें, लेकिन जेल पर रहेंगे। ये जेल में मतलब कस्टडी में रहेंगे और जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होता तब तक तो कस्टडी में रहेंगे ही रहेंगे, क्योंकि इन्फ्लुएंशियल पर्सन है, पावरफुल पर्सन है, नंबर दो माने जाते हैं। पहले मनीष सिसोदिया नंबर दो माने जाते थे, आज की तारीख में नंबर दो अगर किसी को माना जाता है तो वो वही है। नंबर दो ना मान लो तो सवा नंबर मान लो, मतलब अरविंद केजरीवाल के बाद जरा सा थोड़ा कम ही पावर होगी, लेकिन पावरफुल आदमी है, ऐसा सब लोग कहते हैं। तीसरी एप्लीकेशन जो उन्होंने कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में लगाई और ये कहा कि जो दो जून की बात कही गई है, एक जून तक एग्जेम्प्टेड है, दो जून को उनको प्रेजेंट होना है, दो जून के अलावा आठ जून तक उसको बढ़ा दिया जाए। और तमाम तरह के जो मीडिया खबरें आ रही हैं उसमें हवाला क्या दिया और जो उनकी एप्लीकेशन है उसमें क्या हवाला दिया जा रहा है, वो एप्लीकेशन मैंने देखी नहीं है, लेकिन हवाला ये दिया जा रहा है कि साहब उनका सात जेल से छूटने के बाद सात किलो वजन घट गया, उनकी शुगर में भी समस्या आ गई, बहुत सारी समस्याएं गिना दी गई। और ये भी हो गया कि साहब उनको सिटी स्कैन करवाना है, सिटी स्कैन करवाने के लिए समय दे दिया जाए। तो मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि पैट सिटी स्कैन की बात कही जा रही है या जो भी तरह के सिटी स्कैन की बात कही है, भाई वो तो अभी भी हो सकता है। अगर वजन कम हो रहा है, समस्याएं हो रही हैं, मेंटल टॉर्चर हो रहे हैं, अल्जाइमर की बीमारी चल रही है, मतलब भूल भाल जाते हैं, कुछ ज़्यादा षड्यंत्र नहीं रच पा रहे हैं, षड्यंत्र करने में थोड़ा उनको समस्याएं आ रही हैं, इसलिए ये माना जा रहा है कि दिमाग सही से काम नहीं कर रहा है। तो ऐसी परिस्थिति में अभी करवाया जा सकता है सीटी स्कैन, इसमें वो दो तारीख के बाद ही क्यों होगा, आठ तारीख तक का टाइम क्यों लगेगा, ये तो एक सवाल खड़ा होता है। लेकिन जो बात कही गई कि जेल से छूटकर उनका वजन कम हो गया, जेल से छूटकर उनकी इंसुलिन वो उन, उनकी शुगर बढ़ गई, जेल से बहुत सारी बीमारियां, तो मैं ये कह रहा हूं कि भाई अरविंद केजरीवाल की भलाई तो इसी में है कि उनको जेल में रखा जाए। अगर जेल में सब ठीक चल रहा था और बाहर आकर उनका वजन कम हो गया है, बाहर आकर उनकी शुगर बढ़ गई है, बाहर आकर उनको और समस्याएं हो गई, मेंटली बीमारियां हो गई हैं, शारीरिक और बीमारियां होनी, क्षरण हो रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में भाई बाहर क्यों रखना, जेल में ही रखना चाहिए। जेल में रखने में ज्यादा भलाई है मुझे लगता है, क्योंकि जेल में उनको तसल्ली से रखने से उनको स्वास्थ्य लाभ है। जेल में बड़े अच्छे अच्छे डॉक्टर होते हैं, हालांकि वो जेल में थे तब भी वही हो रहा था, और जेल में बढ़िया खाना, सात्विक खाना वो ले रहे थे, जेल में आराम कर रहे थे, सोचने विचारने का समय भी खूब ज़्यादा मिल रहा था वहाँ पर। तो ऐसी परिस्थिति में उनको जेल से बाहर निकलने पर नुकसान है। मुझे लगता है कि उनको जेल में रखने में ज़्यादा स्वास्थ्य लाभ है और जेल में रखना चाहिए ताकि वो शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से स्वस्थ रहें और वहाँ उनकी खूब केयर हो जाएगी। वहाँ अस्पताल अंदर होता है, अस्पताल में बेड रेस्ट करें और अच्छे अच्छे डॉक्टरों डॉक्टर जो हैं उनका इलाज कर रहे होंगे। बाकी कैदियों की तरह आम आदमी तो है ही, बाकी कैदियों का जैसे इलाज होता है वैसे उनका भी इलाज होगा। उनकी ही जेल है, वही जेल के मालिक हैं और वो Delhi के भी मालिक हैं भाई, उनके अनुसार वो जेल के भी मालिक हैं, तो अच्छे से उनका इलाज हो रहा होगा। इसलिए मुझे लगता है कि भलाई तो इसमें है कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने जो उनकी एप्लीकेशन गई है और जिसमें कहा जा रहा है कि साहब ये ये बीमारियां बाहर निकलने के बाद लग गई, तो उससे अच्छा ये होना चाहिए कि दिमाग में ये भी बात आनी चाहिए कि भाई अंदर अगर सुरक्षित थे तो अंदर ही रखते हैं, आराम करवाते हैं और वहीं बढ़िया इलाज करवाएंगे। जब बाहर निकलकर बीमार हो रहे हो तो अंदर रखने में ज़्यादा भलाई। मुझे लगता है कि ये बात होनी चाहिए कि उनकी अंदर रखने में ज़्यादा भलाई है, उनको बाहर निकालना उचित नहीं है। हालांकि ये सारे छरछंद किस लिए रचे जा रहे हैं? आप कंपेइंग अच्छी सी कर रहे हैं, आप दुनिया भर में भाषण देते घूम रहे तो रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, रोज वो टीवी पर खड़े होकर मतलब कैमरा लगाकर भाषणबाजी कर रहे हो, डेली की डेली इंटरव्यू दे रहे हो और पंजाब में भी चुनाव ठीक ठाक लड़ रहे हो, road conference road road show कर रहे हो, कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हो। तो भैया बीमार आदमी को ये सब करने की आवश्यकता है क्या? जान है जहान है, तो जान पहले बचाओ, जान बचाओ तो फिर और लंबा लड़ लोगे और हॉस्पिटल में एडमिट हो जाओ, जेल के ही हॉस्पिटल में एडमिट हो जाओ। क्यों ये करना सब कुछ किया, बाहर भी रहें और ये सब रहें। तो मुझे लगता है कि ऐसी परिस्थिति में अरविंद केजरीवाल को अब दो तारीख से पहले जेल भेज देना चाहिए, क्योंकि तत्काल रिलीफ की उनको आवश्यकता है। और दो तारीख से पहले अगर जेल भेज दिया जाए तो कम से कम स्वास्थ्य लाभ तो हो जाएगा, जिंदा तो रहेंगे, ठीक तो रहेंगे। और बाकी जो सीटी स्कैन करवाना है या और कोई इलाज करवाना है, वो जेल प्रशासन को वो एप्लीकेशन करेंगे, जेल का डॉक्टर रिकमेंड कर देगा, वहाँ एम्स में इलाज करवा सकते हैं और राम मनोहर लोहिया में इलाज करवा सकते हैं और, और उनके द्वारा मोहल्ला क्लिनिक तमाम तरह की बनाएंगे, उनमें इलाज करवा सकते हैं। या उन्होंने इतने टॉप क्लास के हॉस्पिटल बना दिए, क्या जेल के अंदर का हॉस्पिटल अच्छा टॉप क्लास का नहीं बनाया, बाकी सबके लिए टॉप क्लास के बनाए? वर्ल्ड लेवल के हॉस्पिटल जेल वालों के नहीं बनाए? तो जेल के अंदर भी तो हॉस्पिटल वर्ल्ड क्लास के बनाने चाहिए जिसमें वर्ल्ड क्लास के आदमियों का इलाज हो सके और अरविंद केजरीवाल का तो कम से कम इलाज हो सके। ये बहुत सारे ब-, गंभीर प्रश्न हैं, लेकिन उनका मुझे लगता है कि अच्छा ये हो कि उनको जेल में पुनः भेज दें तो कम से कम स्वास्थ्य लाभ तो हो ही जाएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।